Welcome guys, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं server core के बारे में। server core के बारे में। सो गाइस, लास्ट वीडियो में हमने एक्टिव डायरेक्टरी का installation देखा था। <clears throat> तो उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं server core के बारे में। तो गाइस, अगर मैं विंडोज़ operating system की बात करूं, सर्वर operating system की, तो इसमें दो तरह के आपके operating system है। एक है आपका C L I based operating system, C L I based operating system and another is G U I based operating system. तो हमने लास्ट टाइम जो डिस्कस किया था, जो हमने installation देखा था, वो हमने जी यू आई के बारे में देखा था। लेकिन आज हम देखेंगे कि किस तरीके से हम एक server core operating system को अपने प्रोडक्शन में इंस्टॉल कर सकते हैं। और server core का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है गाइस कि इसके लिए एक मिनिमम हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट होती है। और server core जो आपका इंट्रोड्यूस हुआ था, जो आपका इंट्रोड्यूस हुआ था वो हुआ था आपका सर्वर 2008 के साथ। तो 2008 सर्वर के साथ server core को इंट्रोड्यूस किया गया था। सबसे बढ़िया बेनिफिट इसका यही है कि इसको आप एक बहुत ही कम हार्डवेयर रिसोर्सेज के साथ आप इसको यूज कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे आपको कोई जीयूआई नहीं मिलेगा, आपको किसी भी तरह का ग्राफिक्स नहीं मिलेगा। सारा का सारा जो बेस होगा गाइस वो कमांड लाइन के थ्रू, यानी आपके पूरे सर्वर को जो मैनेज करना होगा वो कमांड लाइन के थ्रू होगा। लेकिन हम किसी दूसरे सर्वर से, किसी अनदर सर्वर से हम उसका रिमोट एक्सेस लेके उस पर हम मिनिमम जीयूआई का एक्सेस लेके हम काम कर सकते हैं। डिस्कस करेंगे आगे इन फ्यूचर में किस तरीके से server core को मैनेज किया जाता है। तो आने वाले अभी कुछ वीडियोस अभी server core के बारे में रहेगा, जिसके अंदर server core को installation देखेंगे, उसके बाद फिर कैसे हम इसके ऊपर रोल इंस्टॉल करते हैं, कैसे एक server core को एक्टिव डायरेक्टरी इंस्टॉल करना है, ये सारी चीज़ें इस सीरीज में रहेंगी। ठीक है, तो server core को installation आज हम देखेंगे। आज का जो टॉपिक है गाइस वो है server core installation. तो installation के लिए गाइस मैं आपको लेकर चलता हूँ अपने वीएमवेयर के पास। तो ये वीएमवेयर का आपका एप्लीकेशन है। तो सबसे पहले हम इसके ऊपर एक वर्चुअल मशीन क्रिएट करेंगे। तो इसके लिए फाइल पे जाएं और यहाँ पे आपको क्रिएट करना है न्यू वर्चुअल मशीन के ऊपर। ठीक है, न्यू वर्चुअल मशीन पे जाने के बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट करना है एंड यहाँ से जो गाइस आपको अभी चूज करना है, ये करना है आपको, ये करना है आपको I will install operating system later. ठीक है, अभी आपको ये करना है। चाहे तो आप डायरेक्टली इमेजेस को दे के आप कर सकते हैं, लेकिन कई बार इशू आ जाता है। तो जो हम operating system है वो बाद में हम लोग जो उसका आईओएस इमेज है, जो उसका operating system का जो इमेज है आईओएस operating system, उसको हम बाद में सिलेक्ट करेंगे। लेकिन अभी हमें क्या करना है, I will install the operating system later. ठीक है, इस पर क्लिक करना है आपको और उसके बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका operating system माइक्रोसॉफ्ट का है और यहाँ पे बाय डिफॉल्ट अभी आप देख सकते हैं विंडोज सर्वर 2016 है। बाकी अगर अदर कोई operating system अगर यहाँ पे सिलेक्ट होता है तो आपको यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट और यहाँ से सर्वर 2016 को सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपने मशीन का नाम देना है कि किस मशीन, आपके जो वर्चुअल मशीन का जो नाम है वो क्या होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ सर्वर, server core. और ये मशीन आपको कहाँ पे इंस्टॉल करनी है, तो गाइज इसके लिए मैं क्या करूँगा कि मैं यहाँ पे ब्राउज करूँगा और मेरे यहाँ पे एक ड्राइव है, I drive, give me second, थोड़ा सा नीचे आते हैं, आई ड्राइव पे जाएंगे और यहाँ पे मैं एक फोल्डर क्रिएट करूँगा और यहाँ पे लिखूंगा मैं server core. तो इसको एंटर करेंगे और यहाँ से ओके करेंगे। तो मेरा जो पाथ है वो आई ड्राइव में मैंने एक server core का फोल्डर बनाया और यहीं पे मैं इंस्टॉलेशन करना चाहता हूँ। तो यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे आपको विंडोज़ के लिए जो हार्डवेयर रिक्वायरमेंट है, हार्ड डिस्क की रिक्वायरमेंट है, वो आपको यहाँ पे देना है। तो बाय डिफॉल्ट अभी सिक्सटी जी बी का ले रहा है, आप सिक्सटी जी बी के साथ जा सकते हो, बट मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं हंड्रेड जी बी यहाँ पे दे देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे करना है आपको single virtual hard disk as a single file. जो आपकी हार्ड डिस्क होगी वो सिंगल फाइल में स्टोर होगी। अगर आप इसके साथ जाते हो तो आपके पास जो हार्ड डिस्क तो बनेगा लेकिन उसकी फाइल जो होंगी वो मल्टीपल जगह पे स्टोर करेगा। तो हम क्या करेंगे, सिर्फ सिंगल लोकेशन पर हम इसको करना चाहते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे क्या किया कि store virtual disk as a single file, इसको सिंगल फाइल में स्टोर करेगा। ठीक है, हंड्रेड जी बी का मैंने स्पेस दे दिया है। नेक्स्ट करेंगे और ये आपका एक ओवरव्यू आ गया कि आपने क्या क्या कन्फिगर, क्या नाम दिया है वर्चुअल मशीन का, कहाँ पे इंस्टॉल कर रहे हो, विंडोज़ का कौन सा ये वर्जन है आपका, और इसमें कितने जीबी आपने हार्ड डिस्क दिया है, मेमोरी क्या है। अगर आप चाहते हो कि मैं इसके अंदर कोई चेंजेस करना चाहता हूँ तो आपको यहाँ पे कस्टमाइज पे जाके आप यहाँ पे अपने रैम बढ़ा सकते हो। जैसे मुझे टू जी बी रैम की जगह फोर जी बी रैम देना, you can do this. ठीक है, मैं वन जी बी भी दे सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे server core के लिए आपको गाइस वन जी बी रैम भी is enough, अगर आप टेस्टिंग करना चाहते हैं तो बहुत है, तो आप वन जी बी के साथ भी जा सकते हो। तो मैं यहाँ पे वन जी बी रैम मैंने जैसे दे दी है और यहाँ से जस्ट क्लोज करूँगा मैं। और यहाँ पे एक चीज़ और गाइस, आपका जो नेटवर्क अडेप्टर है बाय डिफॉल्ट यहाँ पे नेट है। गाइस अगर आपको वीएमवेयर के बारे में अगर आपको आइडिया नहीं है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट कीजिए कि अगर मुझे वीएमवेयर के ऊपर भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो मैं वीएमवेयर के ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। तो वीएमवेयर एक बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है जहाँ पे आप वर्चुअल मशीन डिप्लॉय करके आप उसके ऊपर प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है, अगर आपको वीएमवेयर के बारे में नॉलेज नहीं है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं वीएमवेयर के ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। तो अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो operating system यहाँ पे जो नेटवर्किंग है वो नेट कर भी रख सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे जो चूज करूंगा गाइज वो करूंगा ब्रिज अडेप्टर। ब्रिज अडेप्टर का मतलब है कि जो मेरे फिजिकल अडेप्टर जो है मेरा फिजिकल अडेप्टर उसके साथ वो कनेक्ट हो जाएगा और वहां से आपको क्या मिल जाएगा, आपको आईपी मिल जाएगा। मीन्स जो आपका इंटरनेट है, आपके घर पे जो वाईफाई इंटरनेट कनेक्शन लगा हुआ है और जो आपका फिजिकल मशीन है उस फिजिकल मशीन के साथ ये कनेक्ट हो जाएगा। तो अभी के लिए सिर्फ आप क्या कीजिए, इसको ब्रिज पे क्लिक कीजिए, ठीक है। इससे क्या हुआ कि जो आपका वाईफाई राउटर है उससे वाईफाई उठा लेगा और आपको इंटरनेट कनेक्टिविटी आपको इस मशीन के साथ मिल जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे फिलहाल ब्रिज कर दीजिए, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ से जस्ट आपको क्लोज करना है, ठीक है, और यहाँ से फिनिश करना है। अब नेक्स्ट जो है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं यहाँ पे बाकी को डिलीट कर देता हूँ, यहाँ से क्रॉस कर देता हूँ। सो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे server core का जो मशीन है वो रेडी हो चुका है, बट अभी यहाँ पे मैंने आईओएस को सिलेक्ट नहीं किया है। तो अभी हमें यहाँ पे क्या करना होगा, आईओएस को सिलेक्ट करना होगा। तो आईओएस को सिलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ से सीडी एंड डीवीडी पे जाना है एंड क्लिक ऑन इट. आप सिंगल क्लिक करेंगे ये आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ से चूज आईओएस, आईओएस इमेज पे जाएंगे और यहाँ पे जो आपका, जहाँ पे भी आपका आईओएस पड़ा हुआ है, जैसे मेरे यहाँ पे आ, पड़ा हुआ है, यहाँ पे आपका है सर्वर का 2016 इमेज, इसको क्लिक करेंगे, ओपन कर देंगे, दैट्स इट, नथिंग एल्स। और यहाँ से आपको ओके, ओके करने के बाद आप इस मशीन को आपको करना है स्टार्ट, स्टार्ट करेंगे अब यहाँ से, और यहाँ पे installation जो है आप देख सकते हैं स्टार्ट हो चुकी है। सो, जब तक नेक्स्ट स्क्रीन आती है तब तक के लिए हम वीडियो को पॉज करते हैं। ओके, नाउ अब यहाँ पे देख सकते हैं विंडोज 2016 का जो है डैशबोर्ड ओपन आ चुका है यहाँ पे। अब आपको ऐसा करना है नेक्स्ट, इंस्टॉल नाउ। अब यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आएगा कि जो आपका विंडोज operating system को GUI बेस्ड इंस्टॉल करना है या फिर CLI बेस्ड। सो अभी हमारे पास ये देखिए यहाँ पे जो सर्वर 2016 के पास जो स्टैंडर्ड आ रहे हैं गाइस, वो आ रहे हैं मेरे पास। ये जो आपका पहला जो ऑप्शन है दिस इज, ये आपका विंडोज 2016 स्टैंडर्ड एडिशन, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं इस वाले ऑप्शन के साथ अगर क्लिक करता हूँ फर्स्ट वाले के साथ, तो गाइज ये स्टैंडर्ड वर्जन का कोर इंस्टॉल होगा। कोर का मतलब अगर आपको कोर इंस्टॉल करना है मीन्स आपको CLI based operating system को इंस्टॉल करना है तो आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन पे जाना है। और अगर आपको स्टैंडर्ड का GUI based operating system install करना है तो आपको जाना है गाइस सेकंड वाले ऑप्शन पे, दिस इज सेकंड वाला, दिस वन, दिस वन। तो गाइस यहाँ पे दो एडिशन है, एक है स्टैंडर्ड एडिशन, एक है स्टैंडर्ड एडिशन और एक है गाइस आपका data center edition, data center edition. तो गाइस दो एडिशन है, दोनों में ही आपको क्या मिल जाएगा, CLI and GUI दोनों में ही। तो आप डेटा सेंटर के साथ भी जा सकते हो, स्टैंडर्ड के साथ। इन दोनों में क्या डिफरेंसेस है गाइस, इसके बारे में हम आगे वाले आने वाले वीडियो में बात करेंगे कि दोनों में क्या डिफरेंसेस है स्टैंडर्ड एडिशन के अंदर और डेटा सेंटर के अंदर, ठीक है। तो अभी के लिए हम लोग, जैसे कि हमारा वीडियो server core के ऊपर है, तो गाइस हमें server core के लिए हम डेटा सेंटर के साथ भी जा सकते हैं और हम स्टैंडर्ड के साथ भी जा सकते हैं। तो अभी फिलहाल के लिए मैं स्टैंडर्ड यूज़ करूंगा, ठीक है, जिसके लिए आपको मिनिमम हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट से आपका काम चल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे स्टैंडर्ड एडिशन चूज किया है, नीचे वाला डेस्कटॉप एडिशन है। ध्यान दें कि अगर आप इसको चूज करते हैं तो आपका graphic GUI based operating system install होगा। अगर आप फर्स्ट वाला क्लिक करते हैं स्टैंडर्ड का, ये CLI based operating system होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम करना है इसको नेक्स्ट, फर्स्ट के साथ जाएंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद लाइसेंस को एक्सेप्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, कस्टम installation पे जाएंगे, न्यू, आई थिंक विंडोज़ की installation आप सब लोगों को आता होगा। जस्ट मैंने यहाँ पे आपको server core को सिलेक्शन करना बताया कि server core कैसे हम लोग इंस्टॉल करेंगे। जस्ट हमें GUI को छोड़ के हमने C L I based operating system को सिलेक्ट किया और जस्ट नेक्स्ट नेक्स्ट जैसे नॉर्मल विंडो डालते हो वैसे ही डालना है, कोई एडिशनल कुछ चीज़ें आपको नहीं करने की जरूरत है यहाँ पे, जस्ट दैट्स इट. अब ये जो है मेरी विंडोज़ कोर की installation शुरू हो चुकी है। जैसे ये कंप्लीट होता है फिर हम वापस आते हैं और इसका यूज़र इंटरफेस देखते हैं, किस तरीके का यूज़र इंटरफेस जो server core का होता है वो देखते हैं हम लोग। तो तब तक के लिए मैं वीडियो को गाइस पॉज कर देता हूँ। गाइस जो विंडोज server core की जो installation है वो कंप्लीट हो चुकी है। installation के बाद गाइस मेरा एक बार सर्वर रिस्टार्ट हुआ और रिस्टार्ट होने के बाद ये स्क्रीन आपको आएगा, ठीक है। और ये है आपका server core का जो main first screen after installation. तो installation के बाद अभी यहाँ पे जो है पासवर्ड आपको फर्स्ट टाइम जो है चेंज करना पड़ेगा। तो ये स्क्रीन आपके पास आएगा, मैं स्क्रीन को फुल करता हूँ, एक मिनट दीजिएगा गाइस। सो यहाँ पे आपको करना है, यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं ऊपर यूज़र का नेम आ रहा है एडमिनिस्ट्रेटर, और यहाँ पे the user password must the change before the login. तो आपको यहाँ से ओके करना है, आपको पासवर्ड देना है, तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ पासवर्ड जो भी मुझे रखना है। और यहाँ पे टैब दबा के आपको नीचे आना है, यहाँ पे एंटर नहीं मारना है गाइस। आपको न्यू पासवर्ड देने के बाद कंफर्म पासवर्ड के लिए मैंने यहाँ पे टैब एंटर किया है और सेम पासवर्ड आपको कंफर्म करना है <coughs> सॉरी, और यहाँ से आपको फाइनल करना है एंटर और फिर एंटर, और now server core installation has been done. तो गाइज ये मेरी फर्स्ट स्क्रीन है गाइज, और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे पास कोई भी ऐसा GUI बेस कुछ भी नहीं आ रहा, सारा का सारा जो है आपका पूरा का पूरा जो है आपका operating system CLI based है। तो अगर मुझे अब इसको कॉन्फ़िगर करना है, इसको मैनेज करना है, तो <coughs> कैसे करना होगा, ये सारी चीज़ें गाइस अब इस सीरीज में रहेंगी आने वाले टाइम में। हम नेक्स्ट वीडियो में हम इसके कॉन्फ़िगरेशन को देखेंगे। तो अगर आपको कॉन्फ़िगरेशन करना है तो आपको यहाँ पे सबसे पहले कमांड देना होता है गाइस, जो कि है एस कॉन्फ़िग।
एस कॉन्फ़िग गाइस आपका एक कमांड है, मैनेजमेंट टूल है, जिसके थ्रू आप अपने server core को मैनेज कर सकते हो। अगर आपको कमांड्स है कि अगर मुझे सिस्टम के पास एक आईपी एड्रेस इंस्टॉल करना है या आईपी एड्रेस को कॉन्फ़िगर करना है तो इसके लिए मुझे कमांड आनी चाहिए। तो कई गाइस ऐसे होते हैं जिनको कमांड के थोड़े से हैंड्स ऑन नहीं होते, तो उनको क्या करना होता है कि एस कॉन्फ़िग मैनेजमेंट टूल को यूज़ करके आपको जस्ट एंटर करना है और आपके पास इस तरह का एक प्लेटफॉर्म आएगा और यहाँ पे आपको जस्ट क्या करना है, जैसे मुझे कंप्यूटर का नेम चेंज करना है, I want to change my computer name, तो यहाँ पे कंप्यूटर नेम को चेंज करने के लिए नंबर टू प्रेस करना है आपको। यहाँ से नंबर टू प्रेस करेंगे और एंटर करेंगे। उसके बाद enter the new name of your computer, तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ server core और एंटर करेंगे और यहाँ से यस करेंगे और आपका सर्वर एक बार रीस्टार्ट होगा और आपका जो कर, सिस्टम का जो नाम है वो आपका चेंज हो जाएगा। तो गाइज अगर आपको कमांड्स नहीं भी आता है तो भी आप इसको मैनेज कर सकते हो, लेकिन हम को, हम इसको जो है टू द स्क्रैच सीखेंगे किस तरीके से server core को मैनेज किया जाता है। तो हम यहाँ पे पावर शेल के थ्रू हम लोग स्क्रिप्ट रन करेंगे, जितने भी हमें सर्वर के ऊपर जो रोल्स इंस्टॉल करने हैं उस सारा का सारा गाइज हम लोग कमांड के थ्रू करेंगे। तो कैसे करना, अभी यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कितना फास्ट ये रीस्टार्ट होके भी कम आ चुका है मेरा, ठीक है। तो यहाँ पे server core का बेनिफिट ये है कि गाइज ये बहुत फास्ट है और यहाँ पे आ, किसी भी तरह की अगर आप मिनिमम 512 एमबी रैम के साथ भी उसको इजीली चला सकते हो, तो बहुत ही लाइट वेट operating system है, ठीक है। सो और सबसे बढ़िया कि सिक्योर भी है। सिक्योर इसलिए कि आ, हर कोई इसको यूज़ नहीं कर सकता, अगर किसी को अगर सी एल आई की कमांड की अगर नॉलेज ना हो तो वो इसको यूज़ नहीं कर सकता। तो सबसे बड़ा बेनिफिट इसका ये भी है कि सिक्योरिटी बेस भी आपका अच्छा खासा है इसका। तो यहाँ से आप कंट्रोल और डिलीट करेंगे, ठीक है। कंट्रोल और डिलीट करने के बाद जो भी आपने पासवर्ड एंटर किया था वो पासवर्ड करोगे और एंटर करोगे यहाँ से, गिव मी सेकंड। एंटर करने के बाद ये आपका स्क्रीन आ जाएगा। और एस कॉन्फ़िग, अगर मैं आपको होस्ट नेम यहाँ पे दिखाना चाहूँ कि मैंने सिस्टम का होस्ट नेम चेंज किया था server core, तो प्रॉपर्टी पे आते हैं एक बार, इसका साइज थोड़ा सा इंक्रीज कर देता हूँ फ़ॉन्ट का ताकि अच्छे से शो हो। तो यहाँ पे आपको मैं अगर मैं होस्ट नेम करूँगा, host name, so you can see the name of the server, server core. तो एक काम करते हैं, मैं इसका नाम फिर से चेंज करने की कोशिश करता हूँ। तो आपको यहाँ से क्या करना होगा, एस कॉन्फ़िग टाइप करना है। जस्ट आपके पास ये स्क्रीन आएगा, स्क्रीन आने के बाद आपको यहाँ से सेकंड नंबर पे सर्वर को कंप्यूटर नेम आ रहा है, enter the number to the select the option. तो ये सारे सिलेक्ट अगर डोमेन में ग्रुप में चेंज करना है, डोमेन में ऐड करना है तो आप फर्स्ट के ऑप्शन के साथ जाएंगे। अगर आपको लोकल एडमिनिस्ट्रेटर का अकाउंट ऐड करना है तो आप थ्री नंबर यूज़ करेंगे। तो ये सारी चीज़ हम लोग देखेंगे आने वाले टाइम में, नो प्रॉब्लम। तो अगर मुझे रीस्टार्ट करना है तो I will press thirteen number, तो ये सिस्टम मेरा रीस्टार्ट हो जाएगा। शट डाउन करना है तो फोर्टीन नंबर प्रेस करके एंटर कर दूँ तो ये मेरा जो है आपका शट डाउन हो जाएगा। फिफ्टीन नंबर अगर मैं यहाँ पे करके एंटर मारता हूँ तो जो मेरा ये कॉन्फ़िगर मैनेजमेंट टूल है ये क्या हुआ, एग्जिट हो गया। अब नाउ मैं वापस से सी एल आई पे आ गया। फिर से मैं अगर एस कॉन्फ़िग प्रेस करता हूँ और नाउ मैं वापस से कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट पे आ गया, ठीक है। सो यहाँ पे मैं वापस से आपको अपना होस्ट नेम चेंज करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं काम करता हूँ, वापस से एग्जिट करता हूँ इसको और मैं यहाँ पे होस्ट नेम एंटर करता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे server core आ रहा है। तो मैं इसका नाम वापस से चेंज करता हूँ और मैं एक काम करता हूँ S config, sorry S config press करने के बाद नंबर टू प्रेस करेंगे क्योंकि मुझे यहाँ पे कंप्यूटर का नेम चेंज करना है। I will press number two and enter the computer name. तो यहाँ पे कंप्यूटर का नेम जो आपको टाइप करना है, कुछ भी आप दे सकते हो, जैसे मैंने दे दिया एस कोर, एस कोर और hyphen D C D C one, मैंने ये नाम दे दिया S core D C one hyphen D C one. Just press enter. ये आपसे रीस्टार्ट के लिए पूछेगा, क्लिक ऑन येस। अब आप देखेंगे कितनी जल्दी जो है ये क्विक रीस्टार्ट होके आपका स्क्रीन भी आ जाएगा। तो गिव मी अ सेकेंड। अब आप देख सकते हैं कि बहुत ही फास्ट operating system है ये, बहुत मिनिमम हार्डवेयर के साथ आप इसको यूज कर सकते हो। और नाउ इट इज आपके सामने है, ठीक है। और मेरा इसमें आप देख सकते हैं, मैं इसमें जो रैम मैंने यहाँ पे कॉन्फ़िगर किया हुआ है गाइस, इसको मैंने सिर्फ और सिर्फ वन जी बी रैम दिया हुआ है। You can see the RAM size one G B. तो वन जी बी के साथ भी आप यहाँ पे प्रैक्टिस जो है आराम से कर सकते हो। तो सबसे पहले कंट्रोल और डिलीट कर देंगे यहाँ से। What is the password of your system? It is, after enter the password I will put host name and press enter. Now server core S core hyphen D C zero one. तो गाइज ये एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था installation, कैसे हमें server core को इंस्टॉल करना है, तो वो हमने देखा आज के वीडियो में। और हमने कैसे हम कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट टूल का यूज़ कर सकते हैं for configuring the Windows server core. तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कमांड के थ्रू हम इसको server core को कैसे मैनेज करते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे। तो मिलते हैं गाइज अपने नेक्स्ट वीडियो में। गाइज अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो गाइज मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।